जैसा कि अभी सबी को पताएगी उक्रेन और रश्या के वार के भी उक्रेन के हालत बहुत जादा गंबीर हो गए थी इस बीच वहां के एरपोर्ट सील्ड हो गए थे वहां से आना बहुत इंपॉसिबल हो जुका था पर हमारी सरकार मोदी जी और उनके तीम में पूरा सायोग दिखाया और मेरे जैसे मुझे और मेरे जैसे और मेरे जो कलिक्स फसे हुए हैं उन्हें सब खुशल वापस घर ले के सब पॉसिबल तो था नहीं ऐसे एक दम से इतनी बड़ी-बड़ी कंट्रीज का वीजा नॉर्मन फ्री करवा देना फिर वहां से इतने एक दिन में दो-दो-तिन-तिन हजार बच्चों को लेकर आना एक्वेट करना कोई मजाग को है नहीं और रही बाद बाकी कंट्रीज की तो मैं बस इतना कोगा कि पाकिस्तान के बच्चे भी इंडिया का फ्लैग उसकरने पे वैक्वेट होने के लिए हम भी जो हमारे मोदी जी ने मिशन गंगा चलाया है उसके थुरू आपस आया इंडिया हमारे वहां पे बहुत अच्छा इंतिजाम किया हुआ था बाकी मो जो भी हमारे मोदी जी ने उनके साथ रॉष्या के साथ डिपलमाटिक लेशन बनाए थे या फिर जो भी उनके साथ बात्सीत करी उसका में बहुत फायदा हुआ क्यूंकि हमें ऐसी जगह से बचा के लाए हुआ इसी जगह से निकाल के लाए है जहां पे मतलब आप आदे जितना आपने किया हमारे लिए एक दस घंटे ही फ्लाइट में चार बार खाना मिला वह भी अच्छा खाना साथ सुतरा आप मुझे नहीं लगता कि इसी नेशन ने इतना कुछ हमारे अपने स्टूडेंट्स के लिए अपने इंडियन के लिए किया होगा या अपने नेशन वापस आपाएंगे तो मौधी जी काम धरनवाद करते हैं कि उन्होंने काफी है की जिसकी वज़े से आज हम बच्छे से मिल बढ़ते हैं जिसके तहत हम बॉर्डर क्रॉस कर पाए लास्ट मोमेंट में और ट्रांस्पोर्टेशन में बहुत हल्पी ये तक हमने हमारा जो ज बच्छा घर आये हैं और यादी कोई और दूसरा कोई होता शायदी ऐसे काफ नहीं कर बाता जो इतने स्टेंड के साथ हमारा बच्छे को बूर्ड बिल्कुल फ्री वहां से जो आया है वाई यहार कर आया यहार तक पोच आया और जिसका अधिया बच्छी शुरप से घर अधिया है मैं घरमांती जी का कह दिया अधिया चाहते हैं और जो भी हेल्प लाइन नंबर जो है इंडिया नंबेसी की तुरंट लगा रहे हैं तुरंट वह रिसीव करें और अपने जितने भी मतलब हम लों को कोई भी दिक्कत हा रहे हैं उनको एक-एक एंसर्स वो दे र और क्योंडे भारतमाता की सिर्थ